हेलो स्टूडेंट्स, क्योंकि राजस्थान बोर्ड का सिलेबस चेंज हो गया है तो अभी सीबीएसई वाला सिलेबस ही आएगा और सीबीएसई सिलेबस में ट्वेल्थ क्लास में पहली जो poem है वो है my mother at sixty six. Poem की जो राइटर हैं वो कमला दास हैं। कमला दास का जन्म हुआ था 1934 में, 2009 में इनकी डेथ हो गई थी। मालाबार केरला में इनका जन्म हुआ था और इन्होंने कई नॉवेल्स लिखे हैं, कई शॉर्ट स्टोरीज़ इन्होंने लिखी हैं और ये अपना नाम जो लिखती थी उनमें माधवी कुट्टी लिखती थी। यहाँ पर इनकी एक poem my mother at sixty six, ये पूरी poem है। इस poem को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। ये poem कमला दास के द्वारा लिखी गई है और इस poem में वो अपनी माँ जो कि बूढ़ी हो रही है उसके प्रति उसकी क्या फीलिंग्स हैं उनको इसमें दर्शाती है। एक बार वो अपनी माँ के यहाँ जाती है क्योंकि वो अपनी माँ से अलग रहती है। जब माँ से मिलने के लिए जाती है तो वहाँ से जब लौटती है तो कोचीन एयरपोर्ट के लिए लौटती है। उसकी माँ उसे छोड़ने के लिए साथ आती है और माँ उसकी पीछे की सीट में बैठी हुई है। उसकी माँ क्योंकि ज़्यादा उम्र की है तो वो कार के पीछे की सीट पर बैठे हुए सो रही है, झपकियाँ ले रही है और उसका बूढ़ा चेहरा ऐसे लगता है जैसे कि मृत हो, उसका मुंह खुला हुआ है और वो है पूरी की पूरी एक डेड बॉडी, मृत शरीर जैसी दिखती है। जब पोइट है वो अपनी माँ को महसूस करती है, उसके दुख को महसूस करती है, तो वो उसके लिए अपनी संवेदनाएं, सहानुभूति उसके मन में आती है। उसकी माँ को प्रेम की, प्यार की और परवरिश की, प्रवाह की आवश्यकता होती है। इन सब से निकलने के लिए, इन सब निराशा के भावों से निकलने के लिए जो कब कवि है यहाँ पे माधवी कुट्टी या फिर कमला दास, वो अपनी कार की खिड़की से बाहर देखने लग जाती है। वो देखती है कि बाहर नए पेड़ बगल से गुजरते हैं, छोटे-छोटे बच्चे अपने घरों से बाहर निकलते हैं और मैदानों में खेलते हैं। ये सब चीज़ें बिल्कुल जो उसकी माँ की जिसकी उम्र ढल रही है उसकी बिल्कुल विरोधाभासी बातें हैं और ये सभी एक नई ऊर्जा, नया जीवन और प्रसन्न ज़िंदगी को व्यक्त करती हैं।
अब इसका पहला टेक्स्ट देखते हैं हम, पहला stanza. Driving from my parents home to Cochin, अपने माता पिता के घर से कोचीन वापस जाने के लिए लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग, पिछले शुक्रवार की सुबह को, I saw my mother beside me, मैंने देखा मेरी माँ को मेरे बगल में। वो दोनों कार की सीट पे बैठी हुई हैं और जो कमला दास है उसने अपनी माँ को देखा अपनी बगल में बैठे हुए, डोज जवाइयाँ ले रही है, सो रही है। ओपन माउथ, उसका मुंह खुला हुआ है। हर फेस एसन लाइक, उसका चेहरा इतना ज़्यादा काला पड़ा हुआ है। एस मीन्स राख, जो जली हुई होती है, लकड़ी जलने के बाद में जो बचती है उसको राख बोलते हैं। S A S H, ashen like that of a corpse, उसका चेहरा, काला चेहरा ऐसा लग रहा है जैसे कि एक मृत शरीर हो। एंड रियलाइज्ड विद पेन, और इस दर्द के साथ में उसने ये महसूस किया that she was as old as she looked, कि वो इतनी ही बुढ़ी दिखती हैं, इतनी ही बुढ़ी हैं जितनी कि वो दिखती हैं। सबसे पहले तो कवि जो है वो अपनी माँ के साथ में वापस एयरपोर्ट जा रही है, कोचीन जा रही है, और उसकी माँ उसे छोड़ने के लिए एयरपोर्ट तक जाती है। वह अपनी माँ के शरीर को एक मृत शरीर से तुलना करती है। यहाँ पे लाइक शब्द का यहाँ पे प्रयोग हुआ है, ये सिमिली है। उसका माँ का चेहरा पीला या फिर काला पड़ा हुआ है। वह दर्द और माँ को खोने के गम से डरी हुई है। उसकी माँ जो कि सो रही है या झपकियाँ ले रही है, उसका चेहरा खुला हुआ है और उसका खुला हुआ चेहरा एक खुला हुआ मुंह उसके मृत शरीर की तरह दिखता है। यहाँ पर जो कवि हैं कमला दास, वो अपनी माँ के प्रति प्रेम का प्रदर्शन करती है। जो माँ और पुत्री के जो प्रेम होता है उसका प्रदर्शन होता है। ये जो स्टांजा है इसमें से कुछ क्वेश्चंस बनते हैं और देखते हैं। पहला question, where was the poet driving to? कवि कहाँ के लिए ड्राइव करके जा रही थी? Who was sitting beside her, और उसके बगल में कौन बैठा हुआ था? The poet was driving from her parents home to the Cochin airport. कवि अपनी माता पिता के घर से कोचीन एयरपोर्ट के लिए जा रही थी। And her mother was sitting beside her, और उसकी माँ जो है वो उसके बगल में बैठी हुई थी।
Second question, what did the poet notice about her mother? कवि अपनी माँ के बारे में क्या चीज़ नोटिस करता है, क्या देखता है? तो she noticed that her mother was dozing with her mouth open. उसने ये देखा कि उसकी माँ अपने खुले मुंह से जवाइयाँ ले रही है। Third question, why was her mother face looked like that of a corpse? उसकी माँ का चेहरा ऐसा क्यों दिख रहा था जैसे कि एक मृत शरीर हो? Answer, her mother's face look like pale, faded and lifeless like a dead body because she had grown old. उसकी माँ का चेहरा पीला या, अ, रंग उड़ा हुआ या फिर मृत जैसा इसलिए दिख रहा था क्योंकि वह बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी थी। Find words from the passage which mean, इन शब्दों का हमें मतलब बताना है। स्लीप लाइटली, छोटी नींद लेना, इसको बोलते हैं doze. Dead body, corpse, felt means realised. Second stanza यहाँ पर है, but soon put that thought away, परंतु जल्दी ही उस विचार को दूर करने के लिए, and looked out at young trees sprinting, दूसरी ओर देखा जहां पर कि युवा पेड़ बहुत तेजी से पीछे की ओर दौड़ रहे थे। Merry children spilling out of their homes, युवा बच्चे, प्रसन्न बच्चे अपने घरों से बाहर दौड़ रहे थे। But after the airport security check, परंतु एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी चेक के बाद में, standing a few yards away, और कुछ दूर खड़े हुए, कुछ यार्ड या फिर कुछ गज दूर खड़े हुए। यहाँ पर कवि जो हैं वो दुखी हैं और इस वजह से वो अपनी जो अटेंशन है वो कार से बाहर की तरफ ले जाती है और बाहर क्योंकि उसके अंदर कुछ नेगेटिव फीलिंग्स आ रही हैं और नेगेटिव फीलिंग्स को बाहर करने के लिए और अपना मूड बदलने के लिए वो कार की खिड़की से बाहर देखती है और बाहर देखती है कि जब उनकी कार चल रही है तो युवा पेड़ बहुत तेज़ी से पीछे की ओर जा रहे हैं। बच्चे जो कि जीवन, जवानी और शाश्वतता का प्रतीक हैं, वो बच्चे हंसी खुशी खेलते हैं, अपने घरों से बाहर निकलते हैं। यहाँ पर कवि को अपने बचपन की याद हो जाती है और जब उसकी माँ जवान थी उसे उन दिनों की बात याद हो जाती है और उसे एक डर लगता है कि माँ ये बुढ़ी हो रही है और एक दिन वो मर सकती है। सेकंड स्टैंजा में से कुछ क्वेश्चंस बनते हैं और देखते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, what did the poet realise, how did she feel? Poet realise that her mother was lost somewhere else in thoughts.
उसकी माँ ख्यालों में कहीं खो गई है। एंड it pained हर, इसके कारण उसे दर्द महसूस हुआ। What did she do then, तब उसने क्या किया? The poet withdrew her thoughts from her mother and looked outside. लेखक ने, कवित्री ने अपने विचारों को अपनी माँ से हटाया और खिड़की के बाहर देखा। What did she notice in the world outside, उसने बाहर जो संसार चल रहा था कार के बाहर, उसमें उसने क्या नोटिस किया? The young trees growing outside and went past as if they were sprinting. उसने देखा कि युवा पेड़ बढ़ रहे हैं और वो ऐसे पीछे चले जा रहे हैं जैसे कि वो दौड़ रहे हों। Happy children were coming out of their houses, और प्रसन्न बच्चे अपने घरों से खेलने के लिए बाहर निकल रहे हैं। Find words from the passage which mean running fast, happy and moving out. Running fast के लिए यहाँ पे एक शब्द प्रयोग किया गया है स्प्रिंटिंग, हैप्पी के लिए मैरी एंड मूविंग आउट के लिए स्पिलिंग। लास्ट हमारा third stanza, I looked again at her. जब वहाँ पर <clears throat> सिक्योरिटी चेक हो गया था, लेखिका अपनी माँ से कुछ गज की दूरी पर खड़ी हुई थी, तो वो कहती है I looked her again, मैंने उसे एक बार पुनः देखा। वन पेल, काफ़ी कमज़ोर, पतली, एज लेट विंटर्स मून, जैसे कि वो सर्दियों का चाँद हो, सर्दियों का चाँद, छिपता हुआ चाँद जिसकी आभा थोड़ी धुंधली होती है। And felt that old familiar ache, और उसी पुराने दर्द को, उसी पारिवारिक दर्द को मैंने महसूस किया। माई चाइल्डहुड फियर, मेरे बचपन के डर, उन डरों को महसूस किया। But all I said was, परंतु जो कुछ भी मैंने कहा था, सी you soon अम्मा, माँ तुमसे जल्दी ही मिलती हूँ। And all I did was, और जो कुछ भी मैंने वहाँ पे किया, smile and smile and smile, केवल मैं मुस्कुराई मुस्कुराई और मुस्कुराई। मैंने वहाँ पर केवल मुस्कुरा के माँ से ये कहा कि माँ मैं जल्दी ही तुमसे मिलती हूँ। फिर भी उसके मन में थोड़ा सा दर्द था, और वही पारिवारिक पुराना दर्द कि माँ अब जल्दी ही बूढ़ी और ज़्यादा बूढ़ी हो जाएगी और एक दिन वो मर जाएगी। और कवि को ये भी दर्द है कि एक दिन उसकी भी यही अवस्था होनी है।
वह एक फ़्लाइट लेने के लिए है। वो जो उसका डिपार्चर है, उसकी सेपरेशन है, उससे एक मेलनकली फीलिंग्स आती है वहाँ पर। और जब वो अपनी माँ को गुड बाय कहती है, उसकी माँ जो कि एक बुढ़ापे का प्रतीक है, तो उन दोनों के बीच में थोड़ा सा अलगाव का एक दर्द पैदा होते हैं। यहाँ पे उसकी माँ की तुलना लेट विंटर्स नून से की गई है, जो कि फॉग और मिस्ट के द्वारा धुंधला दिखाई देता है, क्योंकि सर्दियों में बहुत ज़्यादा धुंध होती है, बहुत ज़्यादा फॉग होती है, कोहरा होता है, उसके कारण सर्दियों का जो चाँद है वो धुंधला प्रतीत होता है। यहाँ पर एक नोटिस करने वाली बात यह है कि ये पूरी जो पोएम है ये केवल एक सेंटेंस में लिखी गई है। यहाँ पर पूरी पोएम में एक भी फुल स्टॉप बीच में नहीं आता है। पूरी की पूरी पोएम एक ही सेंटेंस में है और ये एक थॉट प्रोसेस को यहाँ पर व्यक्त करती है। इस थर्ड स्टैंजा में से कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, उनको देखते हैं। What did the poet do after the security check? Security check के बाद में पोइट ने क्या किया? After the security check the poet stood a few yards away from her mother and looked at her face again. Security check के बाद में वो पोइट कवित्री अपनी माँ से कुछ गज की दूरी पर खड़ी हो गई और उसने अपनी माँ के चेहरे को एक बार पुनः देखा। Why did the poet compare her mother's face to a late winter's moon? The late winter's moon lacks brightness as well as strength. The pale and colorless face of the mother resembles the late winter's moon. उसने अपनी माँ के चेहरे की तुलना एक लेट विंटर्स मून से क्यों की थी, सर्दियों के चंद्रमा से क्यों की थी? तो उसका उत्तर है क्योंकि लेट विंटर्स मून जो है उसमें ब्राइटनेस, चमक जो है और उसकी ताकत जो है उसमें कमी होती है। ठीक उसी प्रकार से उसकी माँ का जो पीला और रंगहीन चेहरा था वो भी लेट विंटर्स नून से मिलता जुलता है। Question number third, what is her childhood fear? उसका खुद का बचपन का डर क्या था? The fear of ageing and ultimate death, separation. उसका बचपन का डर था ये हमारा बढ़ता बढ़ती हुई उम्र और अंत में मौत या फिर अलगाव, एक दूसरे से बिछड़ना। How do the parting words of the poet and her smile present?
Present a contrast to her real feelings. The poet's parting words of assurance and her smiles present a stark contrast to the old familiar ache and childhood fear. Her words and smiles are a deliberate attempt to hide what is going on inside. अब इसके बाद में ये जो स्टैंजाज में से हमने कुछ क्वेश्चंस बनाए, इसके बाद में कुछ टेक्सचुअल क्वेश्चंस हैं जो आपकी जो लेसन है, पोइम है, उसके बाद में पांच क्वेश्चंस इसमें लिखे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है, what is the kind of pain and ache that the poet feels? किस प्रकार का दर्द, दुख कवि महसूस करती है? When the poet looks at her mother's face closely, जब कवि अपनी माँ के चेहरे को समीप से देखती है, she discovers, उसे ये प्राप्त होता है, वो देखती है that she has aged, कि माँ की ज़्यादा उम्र हो गई है, and her end is near, और उसका अंत निकट है। Feeling of her mother being old, उसकी माँ क्योंकि ये बूढ़ी हो रही है, नीडिंग केयर, उसे परवरिश की या देखभाल की आवश्यकता है, and helps pains the poet as there is no one to look after her. और कवि को यहाँ पर एक दर्द होता है कि उसकी परवरिश या उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है। She feels that her mother can die any moment, उसे महसूस होता है कि उसकी माँ किसी भी क्षण मर सकती है। That then she will lose her forever, और उसके बाद में वो उसे हमेशा के लिए खो देगी। Her childhood fear of losing her mother, उसका बचपन का डर कि वो अपनी माँ को खो देगी, which was then timely but now will be forever and resurfaces. और वो क्योंकि वो उस समय था, अब वो हमेशा के लिए हो जाएगा। Why are the young trees described as sprinting? जो युवा पेड़ हैं, जो अभी बड़े हो रहे हैं पेड़, उनको स्प्रिंटिंग सब, उनके लिए स्प्रिंटिंग शब्द प्रयोग क्यों किया गया है यहाँ पे? दौड़ते। Young trees have been personified. सबसे पहले तो यहाँ पर यंग ट्रीज का मानवीकरण हुआ है, यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन डिवाइस का उपयोग किया गया है, लिटरेरी टर्म्स है ये। When looked at from poet's moving car, जब कवि की कार से उनको देखा जाता है, they seem to be running past, वो पीछे की ओर दौड़ते हुए दिखाई देते हैं। The poet found it to be strangling opposite to her mother, और कवि इसे पाती है कि ये उसकी माँ की बिल्कुल विरोधाभासी हैं। Who looked as still as a dead body, जो कि बिल्कुल एक मृत शरीर की तरह शांत लेटी हुई है।
Third question, why has the poet brought in the image of the merry children spilling out of their home? कवि यहाँ पे जो छोटे बच्चे और प्रसन्न बच्चे अपने घरों से बाहर खेलने के लिए निकलते हैं, उनके, उनकी तस्वीर को इस कविता में बीच में क्यों लाती है? The poet draws a comparison between what is travelling with her and what she can see outside. कवि उसके साथ में कौन यात्रा कर रहा है और वह बाहर क्या देखती है, उन दोनों के बीच में एक तुलना करती है। It is a comparison between life and death. ये तुलना है एक जीवन और मृत्यु की। हर मदर is sleeping, उसकी माँ सो रही है। विद माउथ ओपन, उसकी माँ का मुंह खुला हुआ है। लाइक ए डेड बॉडी, जैसे कि एक मृत शरीर हो। वाइल आउटसाइड, जबकि बाहर की तरफ, she can see children who are full of life, वो उन बच्चों को देख सकती है जो कि जीवन से भरे हुए हैं, एनर्जी, अपने एनर्जी से भरे हुए हैं, ऊर्जा से भरे हुए हैं, एंड एंथुजियाज्म, और एक उत्साह से भरे हुए हैं। Question number 4, why has the mother been compared to the late winter's moon? माँ की तुलना एक लेट विंटर्स मून या सर्दियों के चांद से क्यों की गई है? Just as late winter's moon is dull and lacks lustre, क्योंकि सर्दियों का चांद धुंधला होता है, उसमें आब चमक की कमी होती है। So is her mother at the end stage of her life. इसी प्रकार उसकी माँ भी अपनी उम्र के अंतिम अवस्था पर है। Also as the late winter's moon gets overshadowed by fog and mist in the sky, जैसे कि सर्दियों का चांद कोहरा या धुंध से आकाश में आच्छादित हो जाता है, दिखता नहीं है, धुंधला प्रतीत होता है। Similarly her mother can get overshadowed by death at any time. इसी प्रकार उसकी माँ को भी किसी भी समय मौत घेर सकती है, मतलब उसकी माँ कभी भी मौत के साये में आ सकती है। Both of them are nearing an end, one of season and the other of life. दोनों ही, चंद्रमा एक सीजन के अंत पर है और उसकी माँ अपनी जीवन के अंत पर है। इसलिए कवि ने अपनी माँ की तुलना लेट विंटर्स मून से की है।
What do the parting words of the poet and her smile signify? Last में जो कवि बोलती है अपनी माँ से, माँ तुमसे जल्दी ही मिलती हूँ, और वो मुस्कुराती है, इन सब का मतलब क्या है? Parting words of the poet shows her positive attitude. वो अपनी माँ से जो कुछ कहती है कि अम्मा सी यू सून, ये सब जो वर्ड्स थे, पार्टिंग वर्ड्स, बिछड़ने वाले शब्द, ये सब उस कवित्री के पॉजिटिव एटीट्यूड को दिखाते हैं, सकारात्मक व्यवहार को। शी ओवरकम्स हर पेन, वह अपने दुख से उबर आती है, एंड फियर, और डर से उबर आती है। अश्योर्स हर सेल्फ, अपने आप से वो अपने आप को सांत्वना देती है, अपने आप को आश्वस्त करती है। एंड हर मदर, और अपनी माँ को भी आश्वस्त करती है, that they would meet again, कि वो निश्चित रूप से पुनः मिलेंगे। इसका मतलब जब भी वो मिलेंगे तब तक उसकी माँ की मौत नहीं होगी। She is being very brave, इस वक्त वो बहुत ज़्यादा बहादुर हो रही है, which is indicated by the use of repetition in the poem. और इसको यहाँ पर इस कविता में इन शब्दों के रिपीटिशन से प्रदर्शित किया गया है, smile and smile and smile.